एक बार ओम का उच्चारण करेंगे। ओ उपस्थित धर्मप्रेमी सज्जनों, माताओं और बहनों, हम आर्योद्देश्य रत्नमाला पुस्तक का अध्ययन कर रहे थे। अब तक सत्तासी सिद्धांत हो गए, आगे अट्ठासीवां सिद्धांत है। प्रमाणों का विषय चल रहा था, आठ प्रमाण, उनमें से प्रत्यक्ष और अनुमान दो की चर्चा हुई। अब अट्ठासीवें सिद्धांत में उपमान, ये तीसरा प्रमाण है, इसकी बात करेंगे। उपमान, जैसे किसी ने किसी से कहा कि गाय के तुल्य नील गाय होती है, ऐसे जो उपमा से सादृश्य ज्ञान होता है उसको उपमान कहते हैं। तो ये उपमान प्रमाण है। उपमान मतलब उपमा देकर समझाना। उपमा उदाहरण, ये प्रसिद्ध शब्द है। तो दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं, एक व्यक्ति एक वस्तु को जानता है, दूसरा व्यक्ति नहीं जानता। ठीक है, एक व्यक्ति जानता है, दूसरा उसको नहीं जानता। अब वो जो नहीं जानता वो पूछता है जी ये वस्तु कैसी होती है। जैसा उदाहरण दिया महर्षि जी ने, इसी को ले लेते हैं हम। एक पिता है और एक उसका पुत्र है। पुत्र मान लो आठ वर्ष का है, नौ वर्ष का है, छोटा बच्चा है, और पिता बत्तीस चौंतीस साल का है। तो बच्चे ने कहीं पुस्तक में पढ़ लिया नील गाय शब्द, नील गाय, या कहीं इधर उधर से सुन लिया। उसने पूछा पिताजी ये नील गाय क्या होती है? उसने कभी देखी नहीं, उसको मालूम नहीं। उसके पिता ने देखी हुई है नील गाय क्या होती है, कैसी होती है। तो अब दो व्यक्तियों में, पिता और पुत्र में, जो पिता है वो नील गाय को जानता है, पुत्र नहीं जानता है। तो पुत्र ने पूछा कि पिताजी नील गाय कैसी होती है? अब पिताजी उसको समझाएंगे कि नील गाय कैसी होती है। तो इसको समझाने के लिए एक उपमा या उदाहरण देंगे। उदाहरण या उपमा उसे कहते हैं जिस वस्तु को दोनों व्यक्ति जानते हैं, दोनों ने देखी है, दोनों को पता है, और दोनों उसको एक जैसा स्वीकार करते हैं, उनमें कोई विचार भेद, कोई टकराव नहीं है। उसको उदाहरण कहते हैं या दृष्टांत कहते हैं न्याय दर्शन की भाषा में।
तो अब पिताजी बच्चे को समझाएंगे कि नील गाय कैसी होती है। एक उदाहरण देना पड़ेगा। उदाहरण वो होगा जिसको पिता भी जानता हो और बच्चा भी जानता हो, दोनों जानते हैं, वो उदाहरण बनेगा। तो पिताजी ने कहा, बेटा तुमने यहाँ गांव में, नगर में वो गाय तो देखी है, जिस गाय का दूध हम पीते हैं, गाय तो देखी है? बोले हाँ हाँ गाय तो देखी है, बहुत बार देखी है। अब गाय को बेटा भी जानता है और पिता भी जानता है, दोनों जानते हैं। इसको उदाहरण कहेंगे, जिसको दोनों जानते हैं वो है उदाहरण, इसी का नाम उपमा है। तो अब पिताजी कहते हैं, देखो जैसे तुमने गाय देख रखी है, जैसी गाय होती है बस वैसी ही नील गाय होती है, उससे काफ़ी कुछ मिलती जुलती होती है, थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। तो अब नील गाय को समझाने के लिए गाय का उदाहरण दिया, गाय की उपमा दी, और बच्चे को समझ में आ गया कि हाँ नील गाय कैसी होती है। उसको मोटा मोटा आइडिया आ गया। नहीं तो वो कबूतर की तरह समझ सकता था, हाथी की तरह भी समझ सकता था, उसको समझ नहीं आ रही थी नील गाय कबूतर की तरह होती है या हाथी की तरह होती है। अब जब कह दिया नील गाय जैसी गाय जैसी होती है, तो गाय का तो उसने प्रत्यक्ष कर ही रखा है, तो अब उसको काफ़ी कुछ आइडिया आ गया कि अच्छा नील गाय इस तरह की होती है। अभी पूरी तरह समझ में नहीं आई, पूरी तरह तो तब समझ में आएगी जब प्रत्यक्ष देखेगा, क्योंकि जो प्रत्यक्ष से ज्ञान होता है वो विशेष होता है, बाकी प्रमाणों से ज्ञान सामान्य होता है और अलग-अलग प्रमाणों का उद्देश्य भी अलग-अलग होता है। यहाँ जो पिताजी ने कहा कि ये जैसी गाय होती है वैसी नील गाय होती है, इनका उद्देश्य है बच्चे को ये समझा देना कि उसको थोड़ा आइडिया आ जाए कि नील गाय कैसी होती है। और कभी चिड़ियाघर में जाके देखेगा नील गाय, पंद्रह दिन महीने दो महीने में जब भी मौका लगेगा, बच्चा कभी चिड़ियाघर जाएगा तो नील गाय को वो सारे प्राणियों को देखता जाएगा, उनमें जो प्राणी गाय से मिलता जुलता दिखाई देगा तो उसको देखकर पहचान लेगा, अच्छा ये है नील गाय, अब समझ में आया। तो समझ में तो तब आएगा जब देखेगा। पर जिस दिन पिताजी ने बताया इसका फिर क्या उद्देश्य था? इसका उद्देश्य ये था कि उसको एक तो मोटा मोटा आइडिया आ जाए, रफ आइडिया आ जाए कि गाय, नील गाय कैसी होती है, और दूसरा उसका नाम पता चल जाए। उस बच्चे को उस पशु का नाम समझाना कि इस प्राणी का नाम नील गाय है, बस ये उसके दिमाग में बिठाना कि ये प्राणी है और ये इसका नाम है। नाम और नामी का संबंध उसके दिमाग में बिठाना, ये उपमान प्रमाण का प्रयोजन। और जिस दिन वो उसको जाके प्रत्यक्ष देखेगा उस दिन उसको पूरी तरह समझ में आएगी कि हाँ ये है नील गाय, अब समझ में आ गई।
तो इस तरह से बहुत सारे उदाहरण देकर बहुत सी बातें समझाई जाती हैं। एक गांव का व्यक्ति था, एक और उदाहरण दे रहा हूँ। एक गांव का व्यक्ति था, एक नगर का था। नगर वाला कहीं काम से चला गया गांव में, और बात चलने लगी उस गांव के व्यक्ति से, और चलते चलते कुछ ऐसा प्रसंग आ गया लता मंगेशकर जी का कि लता मंगेशकर जी बहुत अच्छा गाती हैं। तो गांव वाले ने पूछा, भाई लता जी कैसा गाती हैं, मुझे तो पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं आई, आप कह रहे हैं बहुत अच्छा गाती हैं, मुझे तो नहीं आई समझ में कैसा गाती हैं। तो नगर वाले ने कहा कि तुमने यहाँ गांव में कोयल की आवाज़ तो सुनी होगी। बोले हाँ, कोयल की तो बहुत सुनी है, यहाँ बहुत होती है कोयल, गाती रहती है, तो कोयल की आवाज़ तो सुनी है। अब कोयल की आवाज़ गांव वाले ने भी सुनी है, नगर वाले ने भी। ये उदाहरण हो गया जिसको दोनों जानते हैं, कोयल की आवाज़ दोनों जानते हैं, वो उदाहरण या उपमा। अब वो नगर वाला कहता है जैसी कोयल की आवाज़ मीठी होती है, जैसी कोयल की आवाज़ मीठी होती है, ऐसी ही लता जी की आवाज़ भी मीठी होती है, ऐसी होती है। तो अब उसको आइडिया आ गया कि हाँ लता जी की आवाज़ कैसी होती है। बस ऐसे मोटा मोटा आइडिया आ जाएगा। और जब कभी असली आवाज़ सुनेगा रेडियो में, स्टीरियो में, कभी भी उसको अवसर मिलेगा, तो जब असली आवाज़ सुनेगा लता जी की, तो वो पूरी तरह समझ जाएगा कि अच्छा ऐसी आवाज़ होती है। जैसे वो नील गाय को चिड़ियाघर में जाकर बच्चे ने देखा तो उस दिन उसको पूरी तरह समझ में आया कि नील गाय कैसी होती है। तो इस तरह के बहुत सारे उदाहरण देकर समझाया जाता है, इसको उपमान कहते हैं। ये उपमान प्रमाण है। एक और उदाहरण, ईश्वर के बारे में किसी ने पूछा, जी ईश्वर कैसा है, हमको समझाइए। तो समझाने वाले ने आकाश का उदाहरण दिया, आकाश के समान, जैसे आकाश एक है ऐसे ईश्वर भी एक है। जैसे आकाश सर्वव्यापक है, ईश्वर भी आकाश के समान सर्वव्यापक है। जैसे आकाश निराकार है, आँख से नहीं दिखता, ऐसे ईश्वर भी निराकार है, वो भी आँख से नहीं दिखता। तो ये उपमान प्रमाण कहलाता है। इस तरह से हम बहुत सारी चीज़ों को दूसरे व्यक्तियों को समझा देते हैं। ये तीसरा प्रमाण हुआ। अब चौथा प्रमाण है शब्द प्रमाण, सिद्धांत संख्या नवासी, 89। जो पूर्ण आप्त परमेश्वर और आप्त मनुष्य का उपदेश है उसी को शब्द प्रमाण कहते हैं।
तो शब्द प्रमाण, आप्त का वचन शब्द प्रमाण कहलाता है। जो पूर्ण आप्त, पूरी तरह से आप्त है, उसमें कोई कमी नहीं है, ऐसा आप्त है परमेश्वर, ईश्वर। उस आप्त का जो वचन है, ईश्वर का जो वचन है, वो शब्द प्रमाण है। वो भी एक प्रमाण है, शब्द भी एक प्रमाण है, उसकी भी बहुत ताकत है। एक व्यक्ति रोगी हो गया, अब वो गया डॉक्टर साहब के पास कि डॉक्टर साहब मैं रोगी हो गया हूँ, आप देखिए मुझे क्या समस्या है। तो डॉक्टर साहब ने उसको चेक किया और पता लग गया इसको ये रोग है, वो उस लाइन में एक्सपर्ट है। तो डॉक्टर जो चिकित्सा में एक्सपर्ट है, कुशल है, उसका नाम है आप्त। उस विद्या को वो प्राप्त कर चुका है, उस सत्य को वो जानता है, ठीक ठीक जानता है। तो आप्त के अंदर तीन लक्षण होते हैं। पहला लक्षण, जो किसी बात को ठीक से जानता हो, उसका ज्ञान शुद्ध होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए, ठीक ठीक जानता हो, ये पहला लक्षण। तो डॉक्टर चिकित्सा के मामले में इस विद्या को ठीक जानते हैं, इसलिए वो आप्त कहलाएंगे। आप्त का दूसरा लक्षण है कि उसमें परोपकार की भावना हो, वो रोगी का भला करना चाहता है, रोगी को ठीक करना चाहता है, स्वस्थ बनाना चाहता है, ये उसकी भावना है, तो भावना भी अच्छी है। ये दूसरी बात है परोपकार की भावना, आप्त का दूसरा लक्षण। और तीसरा लक्षण है कि वो सत्यवादी होना चाहिए, सच बोलेगा, झूठ नहीं बोलेगा। तभी वो सच बोलता है, इसीलिए वो प्रमाण बनेगा उसका वचन, वरना उसका वचन झूठा है तो प्रमाण नहीं माना जाएगा। तो गड़बड़ तो हर एक प्रमाण में हो सकती है, जैसे प्रत्यक्ष में बताया था, भ्रांति हो सकती है, संशय हो सकता है, अनुमान में भी गलती हो सकती है। वो गलती अनुमान प्रमाण की नहीं है, वो व्यक्ति की गलती है, वो ठीक से अनुमान नहीं लगा रहा। जैसे आप रसोई में खाना बनाते हैं तो कभी कढ़ी ठीक बन जाती है, कभी गलत बन जाती है। तो कढ़ी की गलती थोड़ी है, न वस्तुओं की गलती है, बनाने वाले की गलती है। कभी लापरवाही करता है तो वो बिगाड़ देगा, या वो जानता नहीं ठीक से तो बिगाड़ देगा। अब ठीक जानता है और सावधानी से काम करता है तो बढ़िया अच्छी बनाएगा, फिर गड़बड़ नहीं होगी। तो कमी जो होती है वो व्यक्ति की हो सकती है, प्रमाण की नहीं। बाकी जहाँ जहाँ भी वो लापरवाही करेगा गलती कर जाएगा। तो अब यहाँ जो शब्द प्रमाण की बात चल रही है वो आप्त का वचन है। यदि कोई व्यक्ति आप्त है तो उसका वचन शब्द प्रमाण बनेगा, यदि आप्त नहीं है तो शब्द प्रमाण नहीं बनेगा। शब्द तो सच्चे झूठे दोनों तरह के हैं, दुनिया में लोग सच भी बोलते हैं झूठ भी बोलते हैं। तो जो सच बोलते हैं उन्हीं का वचन शब्द प्रमाण है। ये आप्त का तीसरा लक्षण है, वो सत्यवादी होना चाहिए। तो तीन बात फिर दोहराता हूँ। आप्त में पहली बात उसका ज्ञान शुद्ध सत्य होना चाहिए, दूसरी बात वो परोपकारी होना चाहिए, तीसरी बात सत्यवादी होना चाहिए। ऐसे तीन गुणों वाले व्यक्ति का नाम है आप्त।
और उस आप्त का जो वचन है वो शब्द प्रमाण है। अब ये तीन लक्षण ईश्वर में भी हैं। ईश्वर का ज्ञान शुद्ध है या नहीं?
हाँ
शुद्ध है। ईश्वर परोपकारी है या नहीं? परोपकारी है। ईश्वर सत्यवादी है या झूठ बोलता है?
सत्यवाद।
सत्यवादी है। तो तीनों लक्षण ईश्वर में। उसका अनंत ज्ञान है, सारा ज्ञान शुद्ध है, कहीं कोई भ्रांति संशय नहीं, वो परोपकारी है और सत्यवादी है, इसलिए ईश्वर का जो वचन है वो शब्द प्रमाण है। तो चार वेद ये ईश्वर का वचन है, इसलिए वेदों को हम शब्द प्रमाण मानते हैं और वो सत्य है, उससे लाभ उठाओ। अब डॉक्टर का उदाहरण मैंने बीच में शुरू किया था, अब डॉक्टर पे आते हैं लौट करके। डॉक्टर चिकित्सा विद्या को ठीक से जानता है, पहला लक्षण हो गया। फिर वो परोपकारी भी है, रोगी को ठीक करना चाहता है, भावना भी अच्छी उसकी। और तीसरी बात, वो सत्यवादी है, जो भी रोग बताएगा ठीक बताएगा, दवाई बताएगा ठीक बताएगा, भाई आपको ये रोग है और आपको ये दवा खानी है, इस तरह इस तरह से भोजन खाना है, इस तरह से परहेज़ करना है, जो भी बताएगा वो ठीक ठीक बताएगा। तो इन तीन लक्षणों के होने से डॉक्टर भी आप्त कहलाता है और आप्त होने से डॉक्टर का वचन शब्द प्रमाण माना जाएगा। अब रोगी ने कहा डॉक्टर साहब मुझे चेक कीजिए, चेक कर लिया, पता लग गया ये रोग है। फिर उन्होंने दवा भी लिख दी, कागज़ पे पर्ची पे दवा लिख दी, जाओ केमिस्ट से दवा लो और खाओ, सुबह दोपहर शाम तीन बार खानी है, दो दिन दवा खाओ, तीसरे दिन फिर आना, फिर चेक करेंगे आगे, आगे फिर बताएंगे क्या करना है। अब डॉक्टर ने जो दवा लिख दी, रोगी को तो पता ही नहीं वो ठीक है या गलत, उसको यही रोग है या कोई दूसरा रोग है, वो रोग को भी नहीं पहचानता और दवाई भी नहीं पहचानता, जो दवा लिख कर दी है ये ठीक है या गड़बड़ है, कुछ नहीं पता उसको। फिर वो चुपचाप उसका प्रमाण मान के, डॉक्टर का वचन को प्रमाण मान के केमिस्ट के पास जाता है, दवाई लेता है और अपना तीन टाइम खाता है, दोनों दिन खाता है, तीसरे दिन फिर आता है। तो उसने किस प्रमाण से मान लिया कि ये ठीक है दवा? शब्द प्रमाण से। तो इसी तरह से जितने भी मनुष्य हैं जो अपनी अपनी लाइन में एक्सपर्ट हैं, कुशल हैं, वो सब आप्त कहलाते हैं। सिलाई कढ़ाई करनी हो तो दर्जी आप्त है, और मिठाई बनानी हो तो हलवाई आप्त है, वो उस विद्या को जानता है और वो परोपकार के लिए, सबके भले के लिए अच्छी अच्छी मिठाई बनाता है और वो बताता है कि ये मिठाई ऐसे बनती है, ये ऐसे बनती है, लो बनाओ और खाओ, नहीं बना सकते तो मैं बनाता हूँ, ले जाओ और खाओ। अगर कोई उसका चेला पूछने लगे, कुछ सीखने लगे, भाई मुझे भी सिखाओ, तो वो ठीक ठीक सिखाएगा। जब वो सिखाएगा तो उसका वचन शब्द प्रमाण कहलाएगा। तो इस प्रकार से पाचक भोजन पकाने के मामले में आप्त है, उसका वचन शब्द प्रमाण होगा। वो बताएगा कि राजमा बनेंगे तो ऐसे बनेंगे, इसमें इतनी हल्दी, इतना नमक, इतना जीरा, इतनी देर पकेगी और ऐसे पकानी है। वो जो बोलेगा वो शब्द प्रमाण है, वो आप्त है उस विषय में।
धोबी है वो कपड़े धोने में आप्त है, दर्जी है वो सिलाई में आप्त है, सुनार है वो आभूषण बनाने में आप्त है, लुहार है वो हथियार बनाने में आप्त है। इस तरह से उनके वचन शब्द प्रमाण कहलाएंगे। तो ये चौथा हो गया शब्द प्रमाण।